नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कन्या राशि वाले जातकों का जून 2024 का महीना कैसा रहेगा। जून 2024 की सबसे महत्वपूर्ण भविष्यवाणी होने जा रही है। दोस्तों, हम आपको बताएंगे कन्या राशि वाले जातकों के जीवन में जून के महीने में कौन सा बड़ा धमाल होने जा रहा है। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। सबसे पहले हम बात करेंगे कन्या राशि वाले जातकों की कुंडली में कौन सा ग्रह कहाँ विराजमान है और आपको कितने अच्छे फल देने में सक्षम होंगे। तो कन्या राशि वाले जातकों के आपके लगन में ही कन्या राशि के साथ केतु विराजमान है और आपके सिक्स हाउस में कुंभ राशि के साथ शनि विराजमान है। सेवंथ हाउस में मीन राशि के साथ राहु विराजमान है। एट हाउस में मेष राशि के साथ मंगल विराजमान है और वहीं आपके नाइन्थ हाउस में वृषभ राशि के साथ शुक्र, बुध, गुरु और सूर्यदेव विराजमान हैं। अब आइए जान लेते हैं कि जून 2024 में कन्या राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों बता दें कि यहाँ पर आपका स्वास्थ्य बहुत ही बढ़िया रहेगा क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके लगन पर जा रही है, मतलब आपके फर्स्ट हाउस पर जा रही है। तो यहाँ पर आपका स्वास्थ्य बहुत ही अच्छा रहेगा, बट आप थोड़ा सा दो चार चीज़ों को लेकर सतर्क रहिएगा क्योंकि यहाँ पर आपको गुप्त रोग भी हो सकते हैं, चोट चपेट भी हो सकते हैं। तो गाड़ी वाहन जब चलाते हैं आप तो गाड़ी वाहन देख सुनकर और संभल कर चलाइएगा। अगर आपके दशाएं खराब चल रही होंगी तो ये चीज़ें आपके साथ हंड्रेड परसेंट घटित हो सकती हैं, बाकी नहीं होगी। उसके बाद आइए चलते हैं कि कन्या राशि वाले जातकों का प्रेम प्यार कैसा रहेगा जून 2024 में। तो दोस्तों बता दें कि यहाँ पर आपका प्रेम प्यार बहुत ही अच्छा रहेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके फिफ्थ हाउस पर जा रही है। तो यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जब आपके फिफ्थ हाउस पर डालेंगे तो यहाँ पर सारी चीज़ों की जो कमियाँ रहेंगी उसको दूर कर देंगे। तो सबसे पहले जो आपके प्रेम प्यार है, अगर अनबंध चल रहे थे, लड़ाई झगड़े चल रहे थे, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें दूर होते हुए नजर आएंगी। और जो स्टूडेंट है कन्या राशि वाले जातक, तो यहाँ पर आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी रहेगी, बहुत ही अच्छा रहने वाला है यहाँ पर आपकी पढ़ाई। अगर आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या फिर परीक्षा देने जा रहे हैं या फिर आपका रिजल्ट आने वाला है तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, लेकिन आपको मेहनत तो ज़्यादा करनी पड़ेगी।
क्योंकि बिना मेहनत किए कोई भी चीज़ हमें आसानी से प्राप्त नहीं होती। हर चीज़ में आपको थोड़ी सी मेहनत तो देनी पड़ेगी। फिर उसके बाद बात करते हैं, अगर कन्या राशि वाले जातक विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। पूरे पूरे योग बने हुए हैं, हायर एजुकेशन भी आपकी अच्छी रहने वाली है जून 2024 में। अगर आप बाहर जाकर एडमिशन लेना चाहते तो बिल्कुल ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब आइए चलते हैं कि क्या यहाँ पर संतान योग की स्थितियाँ हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए। तो जी बिल्कुल है, यहाँ पर संतान योग के पूरे पूरे चांसेस हैं। अगर आप फैमिली प्लानिंग के लिए सोच रहे हैं तो बिल्कुल यहाँ पर संतान सुख आपको प्राप्त हो सकता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके फिफ्थ हाउस पर डाल रहे हैं, तो यहाँ पर संतान के पूरे पूरे योग बने हुए हैं। आप इस कुंडली में स्वयं देख सकते हैं कि देवगुरु बृहस्पति की नौवीं दृष्टि से पंचम भाव पर जा रही है, तो यहाँ पर संतान योग के पूरे पूरे योग बने हुए हैं। अब आइए चलते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा जून 2024 में। तो दोस्तों बता दें कि कन्या राशि वाले जातकों का जो वैवाहिक जीवन है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको वैवाहिक जीवन पर उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य पर दिक्कत हो सकती है, क्योंकि आपके सेवंथ हाउस में मीन राशि के साथ राहु विराजमान है, तो यहाँ पर थोड़ा सा वैवाहिक जीवन में नोक झोंक बन सकती है, लड़ाई झगड़े देखने को मिल सकते हैं, तालमेल इतना अच्छा नहीं रहेगा। और आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ा सा दिक्कत देखने को मिल सकती है, स्वास्थ्य खराब हो सकता है, तो इसलिए आप अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। अब आइए चलते हैं कि आपका व्यापार कैसा रहेगा, नौकरी की स्थितियाँ कैसे रहेंगी। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका व्यापार कैसा रहेगा। तो कन्या राशि वाले जातकों को अपने व्यापार से काफ़ी लाभ देखने को मिलेगा। 15 जून के बाद, 15 जून से लेकर 30 जून तक आपको अपने व्यापार में अच्छे लाभ देखने को मिल सकते हैं। तो आपको यहाँ पर धन मिलेगा, व्यापार आपका अच्छा रहेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब बात करें नौकरी में, तो नौकरी में भी आपको 15 जून से लेकर 30 जून के अंतर्गत अपने नौकरी में प्रमोशन या या फिर आपको नौकरी से लाभ देखने को मिल सकता है। और साथ ही बता दें कि यहाँ पर नौकरी में वृद्धि या फिर आप किसी भी प्रकार से नौकरी को चेंज करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और कन्या राशि वाले जातकों के लिए एक हम और खुशखबरी बता दें कि यहाँ पर आपके सुख साधन में वृद्धि तो होगी, बट आपके सुख साधन की वजह से आपके खर्चों में भी वृद्धि होगी। अगर आप क्रिएटिव फील्ड से जुड़े हुए हैं या फिर राइटर हैं या फिर आप मार्केटिंग, सेल्स मार्केटिंग का कार्य करते हैं तो वहाँ से भी आपको अच्छे लाभ देखने को मिल सकते हैं और आपके खर्चों में तो वृद्धि होगी ही। साथ ही कन्या राशि वाले जातकों के लिए एक हम और सुझाव देंगे कि आप कहीं बड़े इन्वेस्टमेंट का सोच रहे हैं तो थोड़ा सा आप सतर्क रहिएगा और सोच समझ कर निवेश करिएगा, अन्यथा आपका पैसा या फिर कोई चीज़ फंस सकती है, तो थोड़ा सा आप संभल कर रहें। तो दोस्तों, कन्या राशि वाले जातकों के लिए जून में ये सारी चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं। तो यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा।